हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? शायद आप लोग सभी अच्छे होंगे। और आज का हमारा टॉपिक है पावलव का सिद्धांत। इसके बारे में हम लोग विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे और आशा करता हूं अगर आप इस वीडियो को देख लेंगे, कभी भी पावलव से संबंधित कोई भी प्रश्न आएगा आप एग्जाम में सही करके आएंगे। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा लीजिएगा, जिससे कि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन समय से मिलते रहे। पिछले वीडियो अगर आपने नहीं पढ़े हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा, आप उनको जरूर देखिएगा। और जो भी मैं वीडियोस लाता हूं आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो पावलव का सिद्धांत। तो सिद्धांत है अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत, कंडीशन्ड रिस्पॉन्ड थ्योरी। ये किसने दिया है? ये दिया है आईपी पावलव ने। और आईपी पावलव, इनका पूरा नाम है इवान पेत्रोविच पावलव। इनका जन्म अट्ठारह सौ उनचास में हुआ था रूस में। ठीक है, ये कोई मनोवैज्ञानिक नहीं थे, ये एक चिकित्सक थे या कह सकते हैं शरीर क्रिया विज्ञानी थे। और ये पाचन क्रिया पर प्रयोग कर रहे थे और पाचन क्रिया पर प्रयोग करने की वजह से इनको 1904 में जो है नोबेल प्राइज़ मिला। ठीक है, और इनका जो कहें जो पाचन क्रिया पर प्रयोग था वो मनोविज्ञान से संबंधित नहीं था, लेकिन किसी कारणवश जो है इनका वह प्रयोग जो है मनोविज्ञान में आ गया। तो ये सिद्धांत बन गया अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत। और इन्होंने अपने सिद्धांत को सिद्ध करने के लिए कुत्ते पर प्रयोग किया था। ठीक है, सिद्धांत का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो इनके सिद्धांत में यह दर्शाया गया है कि जब हम अस्वाभाविक उद्दीपक और स्वाभाविक उद्दीपक को लगातार एक साथ देने लगते हैं किसी भी व्यक्ति या जानवर को, तो जानवर हो चाहे व्यक्ति हो, जो क्रिया स्वाभाविक उद्दीपक को देखकर करता है वह क्रिया वह अस्वाभाविक उत्तेजक या उद्दीपक को देखकर करने लगता है और यह क्रिया हो जाती है आपकी अनुकूलित अनुक्रिया, कंडीशन्ड रिस्पॉन्ड। जैसे हम लोग आगे पढ़ेंगे कि जब कुत्ते को जो है भोजन दिया जाता था तो वो लार गिराता था, लेकिन जब कुत्ते को भोजन के साथ साथ घंटी बजाई गई, यानी जैसे ही भोजन दिया जाता उससे कुछ सेकंड पहले जो है घंटी बजाई जाती, और इस क्रिया को काफ़ी दिनों तक दोहराया गया। तो एक दिन ऐसा हुआ कि घंटी ही बजाई गई तो तब भी कुत्ते के मुंह से लार आ गई। तो मतलब बताया गया है कि भोजन के साथ जो क्रिया करता था वह घंटी के साथ करने लगा। तो यही है इनका सिद्धांत कि अस्वाभाविक उत्तेजक के प्रति स्वाभाविक क्रिया का होना। ठीक है, यही इनका अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत, आप लोग याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है। आगे बढ़ते हैं।
प्रयोग की ओर। तो पावलव महोदय ने अपने सिद्धांत को सिद्ध करने के लिए कुत्ते पर प्रयोग किया और ये इनका पालतू कुत्ता था। इस प्रकार से लैब में जो है पूरा सिस्टम तैयार किया गया, ठीक है। देख रहे होंगे आपको कुत्ते को किस प्रकार से बांधा गया है और ये ट्यूब जो है ये इसमें लार आती थी, सलाइवा आता था, ठीक है, वो भी इकट्ठा होता होता था और ये यहाँ पर जो है भोजन रखा जाता था, ठीक है, और भोजन को देखकर जो है कुत्ता लार गिराता है। और ये जो खिड़की है यहाँ से कुत्ते को जो है चुपके से ऑब्जर्व किया जाता है। तो इस प्रकार से सिस्टम तैयार किया पावलव ने अपनी लैब में। अब प्रयोग के चरण देखते हैं। यहाँ पर चार चरण है, कहीं कहीं पर तीन चरण लिखे होते हैं, तो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। देखिए पहला चरण है भोजन, यानी कुत्ते के सामने जब भोजन नेचुरल स्टिमुलस या कह सकते हैं अनकंडीशनड स्टिमुलस UCS रखा जाता है, स्वाभाविक उद्दीपक या स्वाभाविक उत्तेजक रखा जाता है, तो वो स्वाभाविक अनुक्रिया UCR अनकंडीशनड रिस्पांस करता है, यानी लार गिराता है, यानी UCS बराबर UCR। कुत्ते के सामने जब UCS यानी भोजन रखा जाता है तो वो UCR करता है, यानी लार गिराता है। ये होता है पहला चरण। लेकिन दूसरा चरण इसमें घंटी बजाना, जो कि होता है कंडीशनड स्टिमुलस अस्वाभाविक उद्दीपक। जब घंटी बजाई जाती है कुत्ते के सामने तो कुत्ता किसी भी प्रकार की कोई भी अनुक्रिया नहीं करता है, कोई भी रिएक्शन नहीं देता है। तीसरा चरण ये क्या करते हैं कि भोजन यानी UCS के साथ CS यानी घंटी बजाते हैं, अस्वाभाविक उद्दीपक भी जोड़ देते हैं, तब भी कुत्ता जो है लार गिराता है, यानी UCR करता है। देखिए इस प्रतिक्रिया को यानी इस जो सिचुएशन है इस प्रक्रिया को जो है काफ़ी बार दोहराया गया कि जैसे भोजन दिया जाता उससे कुछ समय पहले जो है घंटी बजाई जाती, ठीक है। ऐसा करने से जो है अंत में होता है कि जब घंटी बजाई जाती है केवल अस्वाभाविक उत्तेजक यानी अस्वाभाविक उद्दीपक को ही दिया जाता है, तब भी जो है कुत्ता लार गिराने लगता है। और ये जो क्रिया होती है ये होती है अनुकूलित अनुक्रिया, कंडीशन्ड रिस्पांस। तो आपने प्रयोग में देखा कि जब भोजन दिया जाता था कुत्ते को तब भी लार गिराता था, तब तो लार गिराता था, लेकिन जब घंटी बजाई गई तब वो लार नहीं गिराता था। लेकिन जब तीसरा चरण किया गया कि जब भोजन दिया गया, भोजन से कुछ समय पहले जो है घंटी बजाई गई तो वो लार गिराता है, ठीक है। और इस क्रिया को जो है बार बार दोहराया गया। अंत में ऐसा होता है कि जब घंटी बजाई जाती है तब भी कुत्ता लार गिराता है, क्योंकि उसने सीख लिया था कि जब घंटी बजाई जाएगी तभी हमको भोजन मिलेगा। तो उसने पावलव ने जैसे ही घंटी बजाई तो कुत्ता लार गिराने लगा, क्योंकि वह समझ गया था कि जैसे घंटी बजेगी वैसे मुझे भोजन मिलेगा। तो कुत्ता जो था वो अस्वाभाविक उत्तेजक को देखकर जो है क्रिया करने लगा, अनुकूलित अनुक्रिया करने लगा। यही था इनका अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत। देखिए ये तो था एक जानवर पर प्रयोग। अगर नॉर्मल लाइफ में देखें, मान लीजिए एक कमरा है, एक कमरे में एक लड़का लेटता है और उसकी माँ सुबह सुबह आती है और उसे जो है आवाज़ देकर बुलाती है, बेटा उठ जाओ। तो ये तो एक नॉर्मल सी बात है, अगर आपको कोई जो है आवाज़ देगा तो आप उठ जाएंगे। तो मतलब स्वाभाविक सी बात है कि आपको कोई आवाज़ देगा, आपकी माँ ने आपको आवाज़ दिया कि बेटा उठ जाओ, सुबह हो गई है, जल्दी से स्कूल जाना है, तो आप फटाक से स्वाभाविक अनुक्रिया करेंगे और उठ जाएंगे। लेकिन अगर उसकी माँ जो है केवल लाइट जलाती है कमरे की, कमरे की लाइट जलाती है तो बच्चा नहीं उठता है क्योंकि माँ ने आवाज़ नहीं दी। लेकिन जब लाइट जलाती है उसकी माँ तब तो नहीं उठता है, लेकिन आगे अगले दिनों में जो है जब उसकी माँ आती है तो उसको बुलाती है कि बेटा उठ जाओ, और उसके साथ साथ जो है लाइट जलाती है, तब वो उठ जाता है। कुछ दिन इस सिचुएशन को जो है उसकी माँ दोहराती है, ठीक है। अब केवल उसकी माँ जब कमरे में आती है और लाइट जलाती है तब भी वो बच्चा उठ जाता है, यानी जो है वो लाइट जलाने को समझ गया कि माँ अब कहने वाली है कि बेटा उठ जा। तो देखिए जिस प्रकार से कुत्ता जो है घंटी बजने पर लार गिराता है, उसी प्रकार से एक बालक जो है लाइट जलने पर उठ जाता है। तो कह सकते हैं कि अगर स्वाभाविक उद्दीपक को अस्वाभाविक उद्दीपक के साथ जोड़ जोड़ दिया जाता है तो स्वाभाविक उद्दीपक से जो क्रिया व्यक्ति करता है उसी प्रकार की क्रिया अस्वाभाविक उद्दीपक से करने लगता है। यही था इनका अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत। तो शायद आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कुछ महत्वपूर्ण उपनाम। देखिए सिद्धांत के उपनाम है, देखिए सीआर थ्योरी, इनके सिद्धांत को सीआर थ्योरी भी कहा जाता है, ठीक है। इस चीज को आप लोग याद रखिएगा। अगला है शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत। तो इनका सिद्धांत जो है अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत जो है ये सीआर थ्योरी भी कहलाता है, इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला है शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत। इनका सिद्धांत जो है शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत भी कहलाता है। प्राचीन परंपरागत अनुबंधन सिद्धांत, इनका जो सिद्धांत था वो सबसे प्राचीन था, ठीक है। इसी वजह से जो है इनके सिद्धांत को प्राचीन या परंपरागत अनुबंधन सिद्धांत भी कहा जाता है। अनुबंधन क्या होता है? मतलब अस्वाभाविक उद्दीपक का स्वाभाविक अनुक्रिया से जो जुड़ना होता है वो होता है आपका अनुबंधन। अगला सम्बद्ध प्रतिक्रिया या प्रत्यावर्तन का सिद्धांत।
ये भी जो है इसका उपनाम है। अगला है अनुबंधन का सिद्धांत, ये भी जो है अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत कहलाता है। देखिए जो हमारे पावलव महोदय हैं वो अनुबंधन के पिता भी कहलाते हैं, क्योंकि इन्होंने जो है क्या किया था, अस्वाभाविक उद्दीपक को जो है ऐसा कर दिया कि वो कुत्ता जो है वो स्वाभाविक अनुक्रिया करने लगा, यानी अनुकूलित अनुक्रिया करने लगा। तो अनुबंधन के पिता जो है ये कहलाते हैं और इनका सिद्धांत अनुबंधन का सिद्धांत भी कहलाता है। अगला है शरीर शास्त्रीय सिद्धांत। मैंने आपको पहले ही बताया था स्टार्टिंग में कि जो पावलव जी थे वो शरीर क्रिया वैज्ञानिक भी थे, ठीक है। तो इनके सिद्धांत को शरीर शास्त्रीय सिद्धांत भी कहते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपको ये याद रखने हैं, एग्जाम में काफ़ी बार पूछे जाते हैं। देखिए सिद्धांत के गुण या विशेषताएं। सम्बद्ध प्रतिक्रिया सिद्धांत बालकों की शिक्षा में बहुउपयोगी सिद्ध हुआ। इसकी पुष्टि में निम्नलिखित तत्व प्रस्तुत किए जा सकते हैं। यह सिद्धांत जो है सीखने की स्वाभाविक विधि बताता है, ठीक है, अतः यह बालकों की शिक्षा में सहायता देता है। यह सिद्धांत बालकों को अनेक क्रियाओं और असामान्य व्यवहार की व्याख्या कराता है। यह सिद्धांत बालकों के सामाजिकरण और वातावरण में उनका सामंजस्य स्थापित करने में सहायता देता है। इसके सामाजिकरण और वातावरण से उस, उनका सामंजस्य स्थापित करने में सहायता देता है। इस सिद्धांत का प्रयोग करके बालक भय संबंधी रोगों का उपचार किया जा सकता है। समाज मनोविज्ञान के विद्वानों के अनुसार इस सिद्धांत का समूह के निर्माण में बहुत महत्व होता है। देखिए ये तो एक जनरल सी बात लिखी हुई है, इसमें लिखा हुआ है कि जो बालक होता है, बालक में जो है इस सिद्धांत का प्रयोग करके जो है भय का निवारण किया जा सकता है, ठीक है, और इस सिद्धांत के द्वारा समूह का निर्माण किया जा सकता है, ठीक है। इस सिद्धांत के द्वारा द्वारा जो है सामंजस्य की प्रक्रिया स्थापित की जा सकती है, जैसे कि पावलव ने स्थापित किया किसके बीच सामंजस्य, अस्वाभाविक उद्दीपक और स्वाभाविक उद्दीपक के प्रति, घंटी और भोजन के प्रति जो है उसने सामंजस्य स्थापित कर दिया कि कुत्ता जो है अनुकूलित अनुक्रिया करने लगा। तो इस सिद्धांत के माध्यम से जो है हम वातावरण में सामंजस्य स्थापित कर सकते हैं, ठीक है। बालकों को जो है हम इसी के माध्यम से शिक्षा दे सकते हैं। आप जो है कलरफुल टीएलएम का प्रयोग कर सकते हैं आप अपने स्कूल में, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है ये इसके जो है कुछ महत्वपूर्ण गुण या विशेषताएं थी। और अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और देखिए इसका जो पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगा, आप वहां से उसको डाउनलोड कर लीजिएगा। पिछले वीडियो देखना मत भूलिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you friends.